So hello everyone, johar studytube पर आपका अगेन से welcome है। आज के इस सेशन में jssc clerk का practice set number अड़तीस देखने वाले। सो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, नागवंशी राजाओं की प्रारंभिक राजधानी कहाँ थी? कहाँ पे थी? सुतियांबे। नागवंशी राजा ने सर्वप्रथम नवरत्न नामक पंचमंजिला भवन का निर्माण कहाँ करवाया था? कहाँ पे करवाया था? दोईसा में। नेक्स्ट प्रश्न है, टाना भगत आंदोलन के नेतृत्वकर्ता कौन थे? टाना भगत आंदोलन की बात करें तो यह कब की घटना है? यह घटना है उन्नीस सौ चौदह ईस्वी की। इसके प्रमुख नेतृत्वकर्ता की यदि हम लोग बात करें तो वह नेतृत्वकर्ता थे जतरा भगत, जतरा उरांव। नेक्स्ट प्रश्न है, चेरो विद्रोह का नेतृत्व किसके किया था? चेरो विद्रोह का नेतृत्व बात करें किसके द्वारा किया गया था? भूखन सिंह के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न है, बिरसा मुंडा का जन्म कब हुआ था? बिरसा मुंडा की जन्म की बात करें, इनकी जन्म एग्जैक्ट डेट बात करें पंद्रह नवंबर, कब? पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी को। और इनकी मृत्यु यदि बात करें तो इनकी मृत्यु नौ जून उन्नीस सौ ईस्वी को रांची के एक जेल में हैजा नामक बीमारी के कारण हो गई थी। अखिल भारतीय झारखंड पार्टी की स्थापना कब हुई थी? इस पार्टी की स्थापना की बात करें तो इसका स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत सरकार द्वारा किस उद्यान या फिर अभ्यारण्य में बाघ परियोजना चलाई जा रही है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, बेतला राष्ट्रीय उद्यान। बेतला राष्ट्रीय उद्यान की बात करें जो कि झारखंड का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में की गई थी। वहीं पे बात करें इसका क्षेत्रफल यह कितने एरिया स्क्वायर में फैला हुआ है तो दो सौ इकतीस पॉइंट सेवन सिक्स, कितना? दो सौ इकतीस point seven six kilometre square area क्षेत्रफल में यह फैला हुआ है। बेतला राष्ट्रीय उद्यान की बात करें जो कि झारखंड के लातेहार जिले में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है, झारखंड की राजधानी रांची की ऊंचाई समुद्र तल से कितना मीटर ऊंचा है? कितना है? छह सौ इकसठ मीटर। जैन धर्म के कितने तीर्थंकर ने समेत शिखर पर मोक्ष प्राप्त किया था? समेत शिखर से तात्पर्य है पारसनाथ पहाड़ी, जो कि झारखंड की सबसे सर्वोच्च चोटी है। इसकी ऊंचाई बात करें तो तेरह सौ पैंसठ मीटर। वहीं पे यदि हम लोग बात करें फीट में तो चौवालीस सौ अस्सी फीट इसकी ऊंचाई है फीट में, मीटर में तेरह सौ पैंसठ मीटर, जो कि गिरिडीह जिले में स्थित है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, बीस जैन धर्म तीर्थंकर ने। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत द्वारा उत्पादित तसर रेशम के उत्पादन में झारखंड का भाग है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, सिक्सटी प्रतिशत, जो कि अभी करंट में बात करें तो यह बढ़कर के हो गया है सेवेंटी सिक्स प्रतिशत। झारखंड का शाब्दिक अर्थ है, झारखंड का शाब्दिक अर्थ होता है वन प्रदेश। नेक्स्ट प्रश्न है, इस राज्य का नाम झारखंड क्यों पड़ा?
तो क्यों पड़ा? झाड़ियों एवं वनों की बहुलता के कारण। किस वेद में झारखंड को किकटा नामा देशो अनाथ से संबोधित किया गया है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी ऋग्वेद में। नेक्स्ट प्रश्न है, पुरातात्विक स्थल इसको के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। नेक्स्ट प्रश्न है, किस स्थल से प्रागैतिहासिक काल के दुर्लभ शैलचित्र एवं प्राकृतिक गुफाएं प्राप्त हुई है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाता है option number C Bhavnathpur Garhwa. भारतीय पुरातत्व में असुर शब्द का प्रयोग झारखंड के किन किन जिलों के लिए हुआ है? गुमला जिले के लिए। मगध से दक्षिण भारत की ओर जाने वाला व्यापारिक मार्ग कहाँ से होकर जाता है? तो कहाँ से होकर के जाता है? झारखंड से। मौर्य काल में किस क्षेत्र का अपना राजनीतिक, आर्थिक तथा सामाजिक महत्व था? झारखंड का। कौटिल्य ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक अर्थशास्त्र में झारखंड को किस नाम से संबोधित किया है? किस नाम से किया है? कुकट देश से। मुगल शासक अकबर ने कब झारखंड को अपना करदाता प्रदेश बनाया? पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में। पंद्रह सौ अड़तीस ईस्वी में शेर शाह ने अपने सेनापति ख्वासा खां को किस चेरो राजा के विरुद्ध सैनिक कार्रवाई के लिए भेजा था? महारथ चेरो। झारखंड को किस मुगल शासक ने सर्वप्रथम अपना करदाता प्रदेश बनाया? अकबर शासक के द्वारा। प्रथम दल में कितने प्रचारक झारखंड आए थे? तो कितने प्रचारक थे? चार प्रचारक। गोस्सनर मिशन का विभाजन कब हुआ? अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। झारखंड की जलवायु कैसी है? उष्णकटिबंधीय मानसूनी। झारखंड में मुख्यतः कितने प्रकार के मौसम या ऋतु पाए जाते हैं? कितने प्रकार के? तीन प्रकार के। नेक्स्ट प्रश्न है, झारखंड को जलवायु को प्रभावित करने वाला कारक नहीं है, तो वह कारक हो जाता है गंगा नदी। नेक्स्ट प्रश्न है, झारखंड की अधिकांश नदियाँ कैसी है? तो कैसी है? बरसाती नदी है। नेक्स्ट प्रश्न है, झारखंड की नदियों की प्रवाह के दिशा के अनुसार कितने भागों में बांटा जाता है? दो भागों में। सोन नदी कहाँ से निकलती है? सोन नदी जो कि अमरकंटक की पहाड़ी से होकर के निकलती है। सोन नदी की सहायक नदी बात करें, इसकी सहायक नदी है उत्तरी कोयल, और उत्तरी कोयल की दो सहायक नदी है, कौन कौन? एक है औरंगा और एक है अमानत। नेक्स्ट प्रश्न है, किस राज्य को रत्न गर्भ कहते हैं? झारखंड राज्य को। झारखंड में स्थापित प्रथम उद्योग कौन सा है?
तो वह उद्योग यदि हम लोग बात करें तो वह उद्योग है लौह इस्पात उद्योग। नेक्स्ट प्रश्न है, झारखंड जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अंतिम रिपोर्ट के प्रशासन के नवीनतम आंकड़ों के अनुसार झारखंड की जनसंख्या कितनी है? दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के अनुसार झारखंड की जनगणना बात करें तो यहाँ का जो पॉपुलेशन डाटा है वह है तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ चौंतीस। जनसंख्या के अंतिम आंकड़ों के अनुसार झारखंड का भारत में कौन सा स्थान है? जनसंख्या के मामले में यदि बात करें तो इसका स्थान हो जाता है फोर्टीन्थ। वहीं बात करें क्षेत्रफल के स्थान पर, क्षेत्रफल के आंकड़े पर झारखंड कौन सा स्थान आता है भारत में, तो वह स्थान है फिफ्टींथ, बट जनसंख्या के मामले में फोर्टीन्थ नंबर पे आता है। झारखंड में जनजातियों की संख्या बताओ। तो झारखंड में जनजातियों की कुल संख्या है थर्टी टू, जिसमें कि प्रमुख जनसंख्या है चौबीस और बात करें आदिम जनजातियों की संख्या तो वह है आठ। तो इस प्रकार कुल जनजातियों की संख्या बात करें तो थर्टी टू, चौबीस है प्रमुख जनजाति और आठ है आदिम जनजाति।